Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। डेली करंट अफेयर्स की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके साथ डिस्कस करेंगे 30 अप्रैल 2022 से related most important current affairs. दोस्तों, ये लेक्चर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Studykar को फॉलो कर लें और बेल आइकॉन यानी घंटी वाला बटन जरूर दबा लें, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। अगर आप हमें सभी social media प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो करना चाहते हैं तो सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से हमें फॉलो कर सकते हैं। पीडीएफ अगर डाउनलोड करना चाहते हैं आप इस लेक्चर का तो पीडीएफ मिलेगा आपको हमारे Telegram Channel पर, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में एक कैंसर उपचार केंद्र का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हाल ही में असम राज्य के दौरे पर गए थे और असम राज्य में ही उन्होंने कैंसर उपचार केंद्र का उद्घाटन किया है। और इस उपचार केंद्र का जब उद्घाटन किया गया था तो इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और जो असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंता बिस्वा शर्मा, वो भी उपस्थित थे और इसके अलावा दोस्तों रतन टाटा जी भी उपस्थित थे। तो ये तीनों लोग की उपस्थिति में ही इस उपचार केंद्र का उद्घाटन किया गया है। दोस्तों, ये जो कैंसर उपचार केंद्र हैं ये किसके द्वारा बनाए जा रहे हैं? तो ये स्टेट गवर्नमेंट यानी असम सरकार के द्वारा और टाटा ट्रस्ट के द्वारा संयुक्त रूप से बनाए जा रहे हैं। ठीक है, और रतन टाटा जी को इसी काम के लिए यानी कैंसर उपचार केंद्र में सहायता करने के लिए ही असम सरकार के द्वारा असम वैभव सम्मान भी दिया गया है। तो ये पॉइंट भी आप नोट करिएगा। दोस्तों, बात आई है असम की, तो असम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, आप ध्यान से सुनते जाइएगा। असम की स्थापना 15 अगस्त 1947 को, राजधानी है दिसपुर और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है वर्तमान में? जगदीश मुखी जी हैं। चीफ मिनिस्टर हैं हेमंता बिस्वा शर्मा। यहाँ का जो राजकीय पशु है वो क्या है? एक सींग वाला गेंडा। लोक नृत्य यहाँ का जो प्रसिद्ध है वो है बिहू, और ये जो बिहू है ये कई एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि जो बिहू लोक नृत्य है वो किस राज्य से रिलेटेड है, तो वो असम राज्य से रिलेटेड है। यहाँ की प्रमुख नदियां कौन कौन सी हैं? ब्रह्मपुत्र, बराक और सोनई। दोस्तों, असम की सीमाएं किन किन राज्यों से लगती हैं, थोड़ा आप ध्यान से सुनिएगा। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल। तो इन राज्यों से असम की सीमा लगती है। कई बार आपके एग्जाम में असम के जो नेशनल पार्क है वो भी पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं। तो कुल टोटल जो है वो सात नेशनल पार्क हैं। कौन कौन है? पहला कौन है? काजीरंगा नेशनल पार्क, दूसरा है मानस नेशनल पार्क, तीसरा है नामेरी नेशनल पार्क, चौथा है दोस्तों राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क और फिर पांचवा है डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क और छठा है रेमोना नेशनल पार्क और सातवां है दिहांग पटकाई नेशनल पार्क। तो ये सभी नेशनल पार्क जो हैं वो किस राज्य में स्थित है? असम राज्य में स्थित हैं। तो असम राज्य से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो आपके साथ डिस्कस की है, आप इनको नोट जरूर करिएगा। अगला प्रश्न है, किस देश ने कच्चे और रिफाइंड दोनों तरह के ताड़ के तेल, ताड़ के तेल को दोस्तों पॉम ऑयल भी बोलते हैं, तो याद रखिएगा पॉम ऑयल जो है के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। यानी कहने का अर्थ यह है दोस्तों कि वह कौन सा देश है जिसने पॉम ऑयल के निर्यात पर प्रतिबंध यानी बैन लगा दिया है। तो आंसर है इसका इंडोनेशिया। तो दोस्तों इंडोनेशिया के द्वारा पॉम ऑयल पर प्रतिबंध लगाने के बाद कई देशों में महंगाई बढ़ने का खतरा बढ़ गया है और जिसका असर भारत में भी देखने को मिल सकता है। दोस्तों पॉम ऑयल क्या होता है, चलिए इसको हम समझ लेते हैं। पॉम ऑयल होता है वह ऑयल जो ताड़ के वृक्ष के जो बीज होते हैं उससे निकाला जाता है। अब ये पॉम ऑयल का यूज कहाँ किया जाता है, तो दोस्तों यह जो है ये गंधहीन होता है, यानी इसमें कोई गंध नहीं होती है, इसलिए कई कई बार इसका उपयोग जो है वो खाना बनाने में भी कर लिया जाता है और सबसे बड़ा जो यूज है इसका साबुन और शैम्पू बनाने में इसका उपयोग किया जाता है और अन्य औद्योगिक क्षेत्र में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों जो इंडोनेशिया है वो पॉम ऑयल का सबसे बड़ा उत्पादक है। फिर उसके बाद जो नाम आता है वो आता है मलेशिया का। तो अगर हम बात करें दोस्तों तो भारत अपने कुल आयात का 70% जो पॉम ऑयल है वो इंडोनेशिया से मंगाता था और 30% जो पॉम ऑयल है वो मलेशिया से मंगाता था। तो ये दोनों देश ही पॉम ऑयल के सबसे बड़े उत्पादक हैं, जिसमें से इंडोनेशिया ने क्या कर दिया है, पॉम ऑयल के निर्यात को बैन कर दिया है। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स बात आई है यहाँ पर इंडोनेशिया की, तो इंडोनेशिया से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, उनको नोट करिएगा। वर्तमान में इंडोनेशिया की जो कैपिटल है वो जकार्ता है, लेकिन इंडोनेशिया की अब नई राजधानी बनने जा रही है जिसका नाम है नुसंतारा। क्या नाम है दोस्तों? नुसंतारा। तो आने वाले समय में जो इंडोनेशिया है उसकी जो कैपिटल होगी वो नुसंतारा होगी। साल 2019 में इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो ने नई राजधानी बनाने की घोषणा की थी। दोस्तों इंडोनेशिया की हिस्ट्री के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। इंडोनेशिया की जो स्वतंत्रता है वो इटली से 17 अगस्त 1945 को हुई थी, जिसकी मान्यता मिली थी 27 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को। इंडोनेशिया विश्व की सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला देश है। इंडोनेशिया की एकमात्र ऑफिशियल और नेशनल लैंग्वेज है इंडोनेशियाई, याद रखिएगा। इंडोनेशिया की जो मुद्रा है वो रुपया है, जबकि इंडोनेशिया का राष्ट्रीय प्रतीक गरुड़ है। देखिए दोस्तों ये मुस्लिम कंट्री है, लेकिन यहाँ का जो राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है वो क्या है? गरुड़ है।
अगला प्रश्न है, भारत और किस देश के बीच अक्षय ऊर्जा के हस्तांतरण के उद्देश्य से एक ट्रांसमिशन इंटरकनेक्शन स्थापित करने पर सहमत हुए हैं? तो इसका आंसर है मालदीव। यानी भारत और मालदीव जो हैं वो अक्षय ऊर्जा के हस्तांतरण के उद्देश्य से ट्रांसमिशन इंटरकनेक्शन स्थापित करने पर सहमत हुए हैं। दोस्तों यहाँ पर बात आई है अक्षय ऊर्जा की। तो अक्षय ऊर्जा का मतलब क्या होता है? ऐसी ऊर्जा जिसका क्षय नहीं होता है, यानी जो समाप्त नहीं होती है। तो जैसे सूर्य की रोशनी है या सूर्य का जो प्रकाश है उसकी जो ऊर्जा है वो अगर हम यूज करते हैं उस ऊर्जा को, तो वो एक बार यूज होने के बाद समाप्त नहीं होती है, तो उसको हम बोलते हैं अक्षय ऊर्जा। इसी प्रकार से जो पवन होती है या जो हवा होती है उसकी ऊर्जा का अगर अपन उपयोग करते हैं तो उसकी ऊर्जा भी एक बार उपयोग होने के बाद समाप्त नहीं होती है। इसी प्रकार से वाटर की अगर हम ऊर्जा को उपयोग करते हैं तो वो भी समाप्त नहीं होती है। तो सूर्य, पवन और वाटर से जो ऊर्जा मिलती है उसे हम अक्षय ऊर्जा बोलते हैं। लेकिन अगर दोस्तों कोयला से ऊर्जा मिलती है तो एक बार कोयले का उपयोग करेंगे हम और फिर उसकी ऊर्जा को हम क्या दोबारा, मतलब कोयले से, उसी कोयले से क्या हम दोबारा ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं? तो इसका आंसर होगा नहीं। तो ये क्षय ऊर्जा है, ठीक है। तो अब आप अक्षय ऊर्जा और क्षय ऊर्जा में अंतर समझ गए होंगे। तो अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में ही भारत और मालदीव के बीच में एक ट्रांसमिशन इंटरकनेक्शन स्थापित करने के लिए एक समझौता हुआ है, ठीक है। और यह जो प्रस्ताव है ये वन सन वन वर्ल्ड और वन ग्रिड ग्रिड पर आधारित था, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। पद्म पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किस भाषा की लेखक बीना पानी मोहंती का पचासी साल की उम्र में हाल ही में निधन हो गया है? तो दोस्तों हमें यह बताना है कि बीना पानी मोहंती जो है वो किस भाषा की लेखिका थी। तो इसका आंसर है उड़ीसा या उड़िया, सॉरी उड़ीसा नहीं होगा, क्या होगा? उड़िया। तो जो बीना पानी मोहंती थी वो उड़िया भाषा की लेखिका थी, जिन्होंने सौ से अधिक पुस्तकें लिखी हैं, याद रखिएगा। और इन्हें पद्मश्री पुरस्कार 2020 में दिया गया था। कब दिया गया था? 2020 में। इनकी कुछ रचनाएं हैं दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा इनकी रचनाओं को। पटादेही, कस्तूरी मृग ओ सबुजा अरण्य, खेला घर, इस प्रकार से उन्होंने कई पुस्तकें लिखी हैं, तो इनको आप नोट कर लीजिएगा। और याद रखिएगा कि जो बीना पानी मोहंती हैं इनका संबंध उड़ीसा से है और उड़िया भाषा में इन्होंने लेखन कार्य किया है और इन्हें 2020 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है, जामताड़ा किस राज्य का जिला है जिसकी सभी ग्राम पंचायतों में सामुदायिक पुस्तकालय है? यानी दोस्तों सामुदायिक पुस्तकालय यानी लाइब्रेरी है हर ग्राम पंचायत में। तो इसका आंसर है झारखंड। यानी जो जामताड़ा जिला है दोस्तों, इसके हर ग्राम पंचायत में एक सामुदायिक पुस्तकालय बना हुआ है और ऐसा करने वाला यह देश का पहला जिला बन गया है। ठीक है, लगभग आठ लाख की आबादी वाले इस जिले में छह ब्लॉक के तहत 118 ग्राम पंचायतें हैं और प्रत्येक पंचायत में एक सुसज्जित पुस्तकालय है, यानी लाइब्रेरी है, जो सुबह नौ बजे से पांच बजे तक छात्रों के लिए खुली रहती है। दोस्तों बात आई है झारखंड की, तो कैपिटल रांची है, चीफ मिनिस्टर है हेमंत सोरेन और राज्यपाल हैं रमेश बैस। तो ये सभी एडिशनल जानकारी जो है वो भी आप नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, किस स्थान पर अठहत्तर सौ से अधिक राष्ट्रीय ध्वजों को एक समय पर लहराने का गिनीज रिकॉर्ड बनाया गया है? तो इसका आंसर है बिहार। दोस्तों हाल ही में बिहार में अठहत्तर सौ से अधिक राष्ट्रीय ध्वज एक साथ फहराए गए हैं और इस कार्यक्रम में हमारे देश के जो केंद्रीय गृह मंत्री हैं अमित शाह जी, वो मौजूद रहे हैं। ठीक है, तो अमित शाह जी की मौजूदगी में अठहत्तर सौ से अधिक राष्ट्रीय ध्वज एक साथ फहराए गए हैं। अब ये स्थान कौन सा है तो याद रखिएगा, बिहार का जो भोजपुर नामक स्थान है वहां पर यह कारनामा किया गया है। और ये कारनामा किया गया था कब? वीर सिंह, सॉरी वीर कुंवर सिंह विजयोत्सव कार्यक्रम के दौरान। इससे पहले जो रिकॉर्ड था ये था पाकिस्तान के नाम पर। पाकिस्तान में आज से 18 साल पहले छप्पन सौ पाकिस्तानी राष्ट्रीय ध्वज को एक साथ लाहौर में फहराया गया था, लेकिन अब ये जो रिकॉर्ड है ये भारत के नाम आ गया है और भारत ने अठहत्तर हजार दो सौ बीस झंडे एक साथ लहराए हैं और Guinness book of world record बनाया है। अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न होगा दोस्तों इस लेक्चर का, ध्यान से सुनिएगा। रॉबर्ट गोलोब किस देश के प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो दोस्तों रॉबर्ट गोलोब जो हैं वो हाल ही में स्लोवेनिया के प्राइम मिनिस्टर बने हैं और उन्होंने किसको हराया है? जेनेस जनसा को। दोस्तों तीन बार के प्राइम मिनिस्टर थे जेनेस जनसा, तो उनको अभी हाल ही में रॉबर्ट गोलोब ने हरा दिया है। स्लोवेनिया की बात करें तो यह यूरोप महाद्वीप में स्थित एक कंट्री है जिसकी राजधानी जुब्लजाना है और यहाँ की जो करेंसी है वो यूरो है। तो ये सभी पॉइंट आप नोट जरूर करिएगा। दोस्तों अब आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन है, इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? दूसरा क्वेश्चन है, काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में है? और तीसरा क्वेश्चन है, झारखंड के राज्यपाल कौन है? तो इन तीनों प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। अगर आप अपनी तैयारी अनअकैडमी पर करना चाहते हैं तो राजा गुप्ता को फॉलो कर लें और एक कोड यूज करें राजा नंबर वन। खबरी पर आप हमें फॉलो कर लें, वहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिलते हैं, तो आप खबरी पर जरूर फॉलो करें। दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक कर दें, शेयर जरूर कर दें सभी दोस्तों को, जिससे आप Studykar को सपोर्ट कर सकें और अपने दोस्तों की हेल्प भी कर सकें। हमारे जितने भी social media प्लेटफॉर्म है उन पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, सभी का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।